जैसा कि हम पहले पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि mutual fund में investment करने के लिए सबसे पहले हमें उस सेगमेंट का सिलेक्शन करना पड़ता है जिस सेगमेंट में हमें investment करना होता है। आज हम चर्चा करेंगे यदि हमने ये सोचा है, ये सेलेक्ट किया है कि हमें Large Cap सेगमेंट में investment करना है और इसका निर्णय ले लिया है, तो हमें किन परिस्थितियों में हमें कौन सा निर्णय या यूँ कह सकते हैं हमें क्या करना चाहिए। इस पर चर्चा करने के पहले हम ये देखते हैं, हमें ये मुझे लग रहा है कि पिछले कुछ महीनों से Large Cap के एक्टिव फंड कमबैक कर रहे हैं, मीन्स वो आउट परफॉर्म कर रहे हैं अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को। और आज हम चर्चा करेंगे कि क्या Large Cap का एक्टिव फंड सही में आउट परफॉर्म कर रहा है पिछले कुछ महीनों से अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को, या यूँ कह सकते हैं वो कमबैक कर रहे हैं। यदि हाँ, तो इनके क्या कारण लगते हैं, क्यों कमबैक कर रहे हैं। और दूसरी बात है कि Large Cap सेगमेंट में फंड मैनेजर्स के पास लिमिटेशंस क्या हैं जिसके कारण वो अधिक अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, या यूँ कह सकते हैं कि वो midcap या smallcap को बीट नहीं कर पाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, यदि आपके पास न तो समय है, न ही mutual fund के एनालिसिस करने का ज्ञान है, और आपने सोचा है कि हमें Large Cap सेगमेंट में ही इन्वेस्ट करना है, तो आपको क्या करना चाहिए। और दूसरी परिस्थिति, यदि आपके पास थोड़ा समय है, थोड़ा mutual fund एनालिसिस करने का ज्ञान भी है और आपने सोचा है कि हमें Large Cap सेगमेंट में ही इन्वेस्ट करना है, तो फिर आपको क्या करना चाहिए।
यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कुछ चीज़ें अच्छी लगी हो कमेंट करके बताएँ, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लगी हो इसके बारे में ज़रूर बताएँ। और यदि आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। astound taxfin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है।
सबसे पहले हम Large Cap के कैटेगरी एवरेज और उसके बेंचमार्क के ट्रेलिंग रिटर्न की बातें करते हैं। और जब इस पर हम नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि फर्स्ट ईयर में पिछले एक साल का जो ट्रेलिंग रिटर्न है कैटेगरी में 10.61 अगेंस्ट द बेंचमार्क 7.62% है। थ्री इयर्स के सीएजीआर में देखता हूं 19.42% कैटेगरी का है against 19.23% against the benchmark, benchmark that is Nifty 100 TRI, ये Large Cap का बेंचमार्क है। फाइव इयर्स के सीएजीआर में 10.62 कैटेगरी एवरेज है अगेंस्ट 11.27% और 10 ईयर के सीएजीआर में 14.68% है अगेंस्ट 15.11%। ये सारी बातें हमने ट्रेलिंग रिटर्न की की हैं। और यदि यही कंपैरिजन हम एनुअल रिटर्न के बेसिस पर की पर करें तो हमने पिछले पाँच साल का एनुअल रिटर्न का डेटा लिया हुआ है और उसमें हम देखते हैं कि 2019 में कैटेगरी का एवरेज 11.57 परसेंट था अगेंस्ट द बेंचमार्क ऑफ 11.83 परसेंट। 2020 का था 13.96 परसेंट अगेंस्ट 16.08 परसेंट। 2021 में it was 25.73% against the benchmark means Nifty 100 TRI 26.45%. 2022 में जो काफी खराब साल रहा Large Cap सेगमेंट का, it is 2.01% against 4.94% of benchmark and 2023 में category average was 19.27% against the benchmark 6.61%। यहाँ हम देखेंगे यहाँ जो वन ईयर जो लिया हुआ है हमने, इसका मतलब अगस्त 2022 से लेके अगस्त 2023 का, और यहाँ यदि 2023 जो लिया है it is the calendar year means 1 जनवरी 2023 से 31 अगस्त 2023 तक का डेटा है। उसी हिसाब से यदि हम सीएजीआर की बातें करते हैं थ्री इयर्स, इसका मतलब अगस्त 2020 से लेके अगस्त 2023 की बातें कर रहे हैं। इन डाटा को देखने से यदि एक और इसको ट्यून करें इस, इस डेटा को, तो हम देखते हैं कि ट्रेलिंग रिटर्न में वन ईयर और का और थ्री इयर्स का जो ट्रेलिंग रिटर्न है, यहाँ देखते हैं कैटेगरी ने आउट परफॉर्म किया है अपने benchmark Nifty TRI 100 TRI को, और थ्री इयर्स में भी 19.42% अगेंस्ट 19.23 स्लाइटली आउट परफॉर्म किया है, जबकि वन ईयर में पिछले एक साल में इन्होंने काफी बेहतर ढंग से अराउंड 3% के आसपास आउट परफॉर्म किया है अपने बेंचमार्क को। और यही यदि 2023 वर्ष 2023 की बातें करें, 1 जनवरी 2023 से लेकर 31 अगस्त 2023 तक की, तो यहाँ भी देखते हैं कि इट इज ऑलमोस्ट 2.75% के आसपास इन्होंने आउट परफॉर्म, कैटेगरी ने आउट परफॉर्म किया है अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क। ये डेटा देखने से हमें ये तो समझ में आ रहा है कि Large Cap सेगमेंट के एक्टिव फंड ने कमबैक किया हुआ है पिछले डेढ़ साल दो साल के अंदर, और 2023 में तो फुल्ली किया हुआ है। कहा कि 2022 तक इन्होंने तो नहीं किया था, लेकिन 2023 में पिछले 8 महीनों में इन्होंने कमबैक किया है। अब हम चर्चा करेंगे पहला कि Large Cap सेगमेंट के फंड मैनेजर के साथ क्या लिमिटेशंस हैं, और ये कमबैक जो लग रहा है कि एक्टिव फंड ने कैटेगरी जो Large Cap का एक्टिव फंड है उन्होंने जो कमबैक किया है इसके क्या कारण है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि लिमिटेशंस क्या है इसके। तो सबसे पहला लिमिटेशंस है इनका लो फ्लेक्सिबिलिटी, इसके बारे में चर्चा करते हैं हम। और दूसरी लिमिटेशंस है इनका high expenses ratio. Low flexibility की बातें जहाँ तक करते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि सेबी के गाइडलाइंस के हिसाब से Large Cap सेगमेंट को अपना 80% इक्विटी जो है इन्वेस्ट करना पड़ेगा Large Cap स्टॉक में। Large cap stock means top 100 stocks मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। फ्लेक्सिबिलिटी कम इसलिए है इसमें कि जो नेक्स्ट 20 परसेंट जो बचते हैं, फंड मैनेजर के पास ये लिबर्टी है कि उस 20 परसेंट को वो कहाँ इन्वेस्ट करे। हो सकता है वो smallcap में करे, midcap में करे, Large Cap में करे, डेट में करे, गोल्ड करे या कुछ पोर्शन उसका कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में रखे। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि Large Cap सेगमेंट का मतलब कि हमें इसमें रिस्क कम और रिटर्न भी कम है, इसलिए नॉर्मली जो फंड मैनेजर्स होते हैं ये या तो उसको डेट में रखते हैं या इसका 20 परसेंट का मेजर पोर्शन जो है Large Cap में ही इन्वेस्ट कर देते हैं, थोड़ा सा पोर्शन वो डेट में रखते हैं। It all depends upon the fund manager of a respective AMC. अब हम देखते हैं कि जो कमबैक किया है पिछले साल छह महीनों में, इनके कारण क्या है। सबसे पहला कारण है इनका कि जो 20 परसेंट की फ्लेक्सिबिलिटी फंड मैनेजर के पास है, फंड मैनेजर ने जब ये देखा कि इनका एक्टिव फंड जो है ये अंडर परफॉर्म कर रहा है बेंचमार्क को, तो उन्होंने उस 20 परसेंट को higher exposure towards mid cap और smallcap में लगा दिया। मीन्स 20 परसेंट का मेजर पोर्शन उन्होंने midcap और smallcap में लगा दिया, जहां की वोलेटिलिटी अधिक है। वोलेटिलिटी अधिक है इसका मतलब उसमें रिटर्न भी अधिक है और रिस्क भी अधिक है। इसका मतलब कि Large Cap में जो आ, कहते हैं कि रिस्क कम है, फंड मैनेजर ने थोड़ा सा रिस्क लिया और उस रिस्क का परिणाम ये हुआ कि पिछले कुछ महीनों में Large Cap के एक्टिव फंड ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। दूसरी है कि इन्होंने टेक्निकल सेक्टर में अपना वेट जो है कम किया। जो एक्सपोजर टेक्निकल सेक्टर में था इनका across the any segment, either it may be large cap, mid cap, small cap, उसमें अपना कम किया और ओवरवेट किया है उन्होंने फार्मा सेक्टर ने, जिन्होंने पिछले कुछ महीनों में बेहतर प्रदर्शन किया। तो इन इससे यह लगता है कि इन तीनों कारणों के कारण, इन तीन रीजंस के कारण Large Cap ने पिछले कुछ महीनों में कमबैक किया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो सोचने की बातें हैं कि जनाब हम Large Cap में हम इन्वेस्ट इस बात के लिए करते हैं कि हमें उसमें रिस्क कम है, लेकिन यदि फंड मैनेजर ने 20 परसेंट midcap और smallcap में इन्वेस्ट किया है, मीन्स उन्होंने रिस्क लिया है। यदि ऐसा है तो हम Large Cap में क्यों इन्वेस्ट करें, क्यों नहीं हम flexicap में इन्वेस्ट करें, जहां के फंड मैनेजर को लिबर्टी है कि वो 100 परसेंट इक्विटी कहीं भी किसी सेक्टर में, किसी सेगमेंट में, किसी रेशियो के हिसाब से, मार्केट वोलेटिलिटी के हिसाब से या इकोनॉमिक कंडीशंस के हिसाब से वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। यानी यदि 100 परसेंट उनको इन्वेस्ट करना है तो हो सकता है 100 परसेंट का 100 परसेंट वो Large Cap में ही कर दे, 100 परसेंट का 100 परसेंट या 50 परसेंट सिक्सटी परसेंट smallcap में कर दे। Flexicap के पास कोई लिमिटेशंस, कोई लिमिटेशंस नहीं है कि वो कितना पोर्शन किस सेगमेंट में किस सेक्टर में करेगा। तो It all depends upon the market condition. तो मेरे हिसाब से यदि फंड मैनेजर जिस तरह से एक्सपोजर मिड कैप और स्मॉल कैप में ले रहे हैं तो बहुत सारे एनालिस्ट और मेरा भी व्यक्तिगत विचार है कि Large Cap को छोड़ के flexicap में इन्वेस्ट किया जाना चाहिए, यदि ऐसा एक्सपोजर वो ले रहे हैं जैसा यहाँ चर्चा हो रही है। इसके लिए आपको रेस्पेक्टिव फंड के पोर्टफोलियो में जाके देखना पड़ेगा कि आपके जो फंड का है एक्सपोजर क्या है, और यदि मिड कैप स्मॉल कैप में तो बेहतर है आप Large Cap से एग्जिट करें और किसी अच्छे flexicap में इन्वेस्ट करें। अब बात करते हैं हायर एक्सपेंसेस रेशियो की। Large Cap का जो एक्सपेंसेस रेशियो है ये भी एक कारण है कि इसका ग्रोथ Large Cap का जो परफॉर्मेंस काफी बेहतर नहीं हो सकता है, बिकॉज इसका एक्सपेंसेस रेशियो काफी अधिक है। और यदि एक्सपेंसेस रेशियो पर हम एक, एक नजर डालें तो हम देखते हैं एक्टिव फंड में हाईएस्ट जो है ये 2.61% का एक्सपेंसेस रेशियो है और लोएस्ट है 1.42। और यदि यही हम बेंचमार्क की तुलना करें तो हाईएस्ट इसका 1.08% है और लोएस्ट है 0.03%। जनाब कितना का फर्क है देखें, इसमें करीब 1% का फर्क है और यहां करीब 1.05, यहां भी करीब 1% का फर्क है। तो 1% का फर्क इट कंपाउंड सो मेनी। यदि आप बात करें 10 साल में तो ये NAV के बेसिस पे 1% होता है, यदि 10 साल की बातें करें तो काफी का अधिक फर्क पड़ता है। और ये एक भी इंपॉर्टेंट कारण है जो कि Large Cap सेगमेंट अपने बेंचमार्क को बीट करने में बहुत हद तक नाकाम रहता है। अब निर्णय लेने की बारी, जैसा कि मैंने पहले चर्चा किया है कि यदि आपका फंड का एक्सपोजर मिड कैप और स्मॉल कैप में भी है तो बेहतर है इस फंड से आप निकलें और किसी अच्छे flexicap में आप जाएं, जहां के फंड मैनेजर को लिबर्टी है कि वो किस सेक्टर में, किस सेगमेंट में कितना प्रोपोर्शन, कितना पोर्शन आपके investment का वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब दूसरी बात, यदि आपने सोचा कि नहीं हमें Large Cap सेगमेंट में ही रहना है, एक्टिव फंड में, Large Cap सेगमेंट में ही हमको स्टे करना है, और इस केस में दो परिस्थितियां हो सकती हैं। एक परिस्थितियां कि आपके पास ना तो समय है न ही आपको ज्ञान है, तो आपको Large Cap के एक्टिव फंड में रहना चाहिए या Index Fund में। इसके लिए एक नजर डालते हैं, जैसा इससे, अ, जो हमने, अ, ट्रेलिंग रिटर्न और एनुअल रिटर्न देखे तो उससे तो साफ स्पष्ट है कि पिछले कुछ महीनों में ही कमबैक किया है, अदरवाइज Index Fund बेहतर कर रहे थे। तो पहला नजर में पहला कि यदि समय और ज्ञान नहीं है तो आप जाएं Index Fund में। दूसरा, यदि आपके पास थोड़ा समय है और थोड़ा ज्ञान है, इसका मतलब आप समय दे सकते हैं एनालिसिस करने में, और यदि आपको लगता है <clears throat> कि 30 परसेंट, फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जितने फंड एक्टिव फंड में उसमें से टॉप 50 परसेंट आप सेलेक्ट कर सकते हैं, शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं, तो बेहतर है कि आप एक्टिव फंड में जाएँ। लेकिन सवाल ये है कि ये जो मैं 30 परसेंट, फोर्टी परसेंट बताया, ये किस बेसिस से बताया, इसके लिए हम डालते हैं एक नजर इसके वैसे एक्टिव फंड की जिन्होंने आउट परफॉर्म किया है रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को। और, और ये ट्रेलिंग रिटर्न की बातें यदि करें on the basis of trailing return, तो हम देखते हैं कि 47 परसेंट एक्टिव फंड हैं जो पिछले एक साल में इन्होंने आउट परफॉर्म किया है बेंचमार्क को। थ्री इयर्स के ट्रेलिंग रिटर्न के बेसिस पर 41 परसेंट ऐसे फंड हैं जिन्होंने आउट परफॉर्म किया अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को। फाइव इयर्स में 65 परसेंट फंड हैं जिन्होंने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म किया है और टेन ईयर के बेसिस पे 40 परसेंट ऐसे फंड हैं जिन्होंने हैं जिन्होंने आउट परफॉर्म किया है अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को। अब आपके मन में एक दुविधा होगी कि अभी मैंने कहा कि इन्होंने पिछले कुछ महीनों से ही कमबैक किया है और यहां मैं बता रहा हूं कि एक साल में 47 परसेंट एक्टिव फंड ने आउट परफॉर्म किया है अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को, टेन ईयर में 40 परसेंट, फाइव ईयर्स में 65 परसेंट। ये क्या मतलब जनाब? वहां जो कंपैरिजन किया था हमने वो कैटेगरी एवरेज के हिसाब से किया था। कैटेगरी एवरेज में जो डिफरेंस होता है परफॉर्मेंस है वो काफी अधिक होता है। यहां हमने देखा है कि कैटेगरी एवरेज से कितने परसेंट फंड का रिटर्न कैटेगरी से बेहतर है, तो ये उसके हिसाब से है। इसका मतलब यदि ट्रेलिंग रिटर्न के बेसिस पे फंड को शॉर्टलिस्ट करना चाहते हैं और आप, आपको लगता है कि आप टॉप 47 परसेंट या 41 परसेंट के आसपास यदि आप शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं तो आपको एक्टिव फंड ही शॉर्टलिस्ट करके इन्वेस्ट करना चाहिए। और यही बातें यदि एनुअल रिटर्न के बेसिस पे करते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे कम 2022 में 40 परसेंट ही फंड थे जिन्होंने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म किया था, बाकी 86 परसेंट ने अंडर परफॉर्म किया था बेंचमार्क को। अदरवाइज 2019 में ये 46 परसेंट आउट परफॉर्म किए थे, 20 में 37 परसेंट किए थे, 21 में 46 परसेंट किए थे और 23 में अभी तक 47 परसेंट फंड ने, जो Large Cap के जितने फंड्स हैं उसमें से 47 परसेंट फंड्स ने आउट परफॉर्म किया है आपको अ, अपने रेस्पेक्टिव बेंचमार्क को। So bottom of the video is कि यदि आपका फंड मैनेजर का एक्सपोजर midcap और smallcap में भी लेता है तो बेहतर है Large Cap से एग्जिट करके आप किसी अच्छे flexicap में शिफ्ट करें। नंबर दो, यदि आपके पास आपने ये सोचा है कि हमें Large Cap में ही रहना है और आपके पास ना ही समय है ना ही एनालिसिस करने का ज्ञान है, तो आप Index Fund में ही जाएं। और यदि आपने सोचा है कि Large Cap में ही रहना है लेकिन आपके पास थोड़ा समय भी है, थोड़ा एनालिसिस कर सकते हैं और आपको ये लगता है कि कम से कम 25-30 परसेंट टॉप 25-30 परसेंट फंड को हम शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं, बेस्ट जो है टॉप थर्टी, ट्वेंटी थर्टी परसेंट, यदि ऐसा कर सकते हैं तो बेहतर है कि आप Large Cap के एक्टिव फंड में ही आप इन्वेस्ट करें, Index Fund में ना जाएं। हालांकि जैसा मैं बार बार कहता हूं, अंतिम निर्णय हमेशा इन्वेस्टर्स का होता है, यहां भी अंतिम निर्णय आप ही लेंगे। Thank you.